जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले दिनों हरियाणा में जो हिंसा हुई, उस हिंसा के बाद में पुलिस ने देर ही सही लेकिन हाँ अब अपना एक्शन लेना शुरू कर दिया है। और कहीं ना कहीं आपको ये जानकर हैरानी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि अब इस हिंसा में भी रोहिंग्याओं की भूमिका निकलकर सामने आ रही है। वही रोहिंग्या जिनको कि हम लोगों ने भारत में शरण दी हुई है। ऑब्वियस सी बात है, दुनिया के अलग अलग कोनों में रिफ्यूजीज़ का जो संकट इस समय चल रहा है उसने एक बहुत ही भयावह रूप लेना शुरू कर दिया है। मेवात और नूह में जिस तरह से मंदिर को घेर कर उसके ऊपर हमला किया गया, पहाड़ियों से लगातार गोलियां चलाई गईं, वो सभी तस्वीरें सबके सामने। तो ऐसे में बार बार सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आखिर इसका आरोपी है कौन। मोनू मानेसर का नाम बार बार लिया जा रहा है, लेकिन जब मोनू मानेसर वहाँ था नहीं तो आप पूरा का पूरा भांडा उसके ऊपर कैसे फोड़ सकते हो। हाँ, उसने भड़काने का काम किया है तो आप बिल्कुल जांच करिए, लेकिन वहाँ पर बैठकर वो लोग कौन थे जो गोलियां चला रहे थे? होमगार्ड्स की मृत्यु हुई है, ये कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन आप जानते हो क्या है, हमारे बीच में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो कि दिखती नहीं हैं लेकिन होती हैं। चाहे आप वशीकरण की बात कर लें, काले जादू की बात कर लें या फिर टैरो रीडिंग की बात कर लें। टैरो रीडिंग एक बहुत ही अच्छी चीज़ होती है जिससे कि आप अपने भविष्य के बारे में जान सकते हैं अगर आपको इंटरेस्ट है तो। तो इसी पूरे सब्जेक्ट के ऊपर हम लोगों ने चेष्टा राठौर जी के साथ में, जो कि एक टैरो कार्ड रीडर हैं, उनसे एक बहुत ही गंभीर विषय के ऊपर बातचीत भी करी, जिसमें कि उन्होंने हमको वशीकरण के बारे में भी बताया, काला जादू कैसे नुकसान करता है ये भी बताया, जिन्न के बारे में भी बताया और काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने ऐसी बताई हैं जो कि शायद हमको जानना ज़रूरी है, हम इसमें इंटरेस्ट रखते हों या ना रखते हों। तो अगर अभी तक आपने हमारा ये पॉडकास्ट नहीं देखा है तो आई बटन के ऊपर दिए हुए लिंक पे जाकर ज़रूर इस पॉडकास्ट को देखें। डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। जो ये जो पूरा का पूरा मामला है कहीं ना कहीं एक साजिश का रूप लेता जा रहा है, क्योंकि यदि कोई भी हिंसा अचानक से होती है तो इतने सारे सैकड़ों लोगों का जुटना हिंसा करने के लिए संभव ही नहीं है। तो ऐसे में पुलिस अब इस बात की भी पड़ताल कर रही है कि पिछले कुछ दिनों में कौन से कौन से व्हाट्सएप ग्रुप्स बने और किस किस लोगों ने इसमें शामिल होकर अपनी बात को रखा है। इसके अलावा जो और बातें निकलकर सामने आ रही हैं, एफआईआर दर्ज होने की, एसपी के ट्रांसफ़र किए जाने की, वो सभी बातें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फिलहाल के लिए हरियाणा के मेवात नूह में हुए दंगों के बाद अब पुलिस की नींद फाइनली खुल गई है। पुलिस ने दंगों की शुरुआती जांच के बाद नूह में रोहिंग्या और अवैध घुसपैठियों पर एक बड़ा एक्शन लिया है। पुलिस ने तावड़ू रोहिंग्या और अवैध घुसपैठियों के अवैध कब्जे पर बुलडोजर चलाया है। जांच में सामने आया है कि ये लोग हिंसा में शामिल थे। बताया ये भी जा रहा है कि इन रोहिंग्याओं ने हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण की ज़मीन पर कब्जा अवैध किया हुआ था। इतना ही नहीं, शुरुआती जांच में ये लोग हिंसा में शामिल भी पाए गए। ऐसे में पुलिस ने अवैध कब्जे पर गुरुवार शाम को बुलडोजर चलाया। हरियाणा में हुई हिंसा के आरोपियों पर पुलिस ने एक्शन तेज कर दिया है। अब तक करीब पाँच जिलों में तिरानवे एफ आई आर भी दर्ज करी गई। एक सौ छिहत्तर लोगों की गिरफ्तारी हुई है और अकेले नूह में करीब छियालीस एफ I R दर्ज हुई हैं।
सोमवार को नूह में निकाली गई शोभा यात्रा पर पथराव के बाद ही दो समुदायों में हिंसा फैली थी। नूह के अलावा फरीदाबाद में तीन, गुरुग्राम में तेईस, पलवल में अठारह, रेवड़ी में तीन एफआईआर दर्ज करी गई। पुलिस ने सोशल मीडिया पर प्रसारित किए गए तेईस सौ वीडियोस की भी पहचान करी। पुलिस का मानना है कि इन्हीं वीडियोस ने हिंसा को उकसाने में अहम भूमिका निभाई थी। पुलिस को अभी तक की जांच में पता यही चला है कि हिंसा प्लानिंग के तहत करी गई थी और ज़्यादातर गिरफ्तार आरोपियों की उम्र जो है वो उन्नीस से पच्चीस साल बताई जा रही है। गिरफ्तार आरोपियों ने पूछताछ में खुलासा किया है कि वे भीड़ में शामिल होकर अवैध हथियारों से फायरिंग कर रहे थे। इतना ही नहीं, आरोपियों ने बताया कि उन्होंने भीड़ में शामिल होकर हथियारों, ईंट, पत्थर, लाठी और डंडों से भी लोगों पर हमला किया था। हिंसा को अंजाम देने के बाद आरोपियों ने अपने हथियार, लाठी, डंडे भी छिपा दिए थे। आरोपियों ने पुलिस को पूछताछ में बताया कि हिंसा करने के बाद कई आरोपी मेवात की पहाड़ियों में राजस्थान के जयपुर, उदयपुर, उत्तर प्रदेश के मेरठ, आगरा, अलीगढ़ में जाकर छिप गए। हरियाणा में हुई हिंसा के बाद आरोपियों पर पुलिस ने एक्शन तेज कर दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया, पांच जिलों में तिरानवे एफआईआर दर्ज करी गई हैं और कुल जमा एक सौ छिहत्तर लोगों की गिरफ्तारी हुई है। अकेले नूह में ही छियालीस एफआईआर दर्ज हुई हैं। सोमवार को नूह में निकाली गई शोभा यात्रा पर जिस प्रकार से हिंसा हुई थी, उसके बाद यहाँ पर यह हिंसा फैली थी। इसके बाद नूह एसपी वरुण सिंगला का भी ट्रांसफर कर दिया गया। वरुण सिंगला शोभा यात्रा से पहले छुट्टी पर चले गए थे और उनका छुट्टी लेना ही अब संदेह के घेरे में आ गया है। उनकी जगह पर नरेंद्र बिजारनिया नए एसपी होंगे। बिट्टू बजरंगी पर वायरल वीडियो के मामले में एफआईआर दर्ज करी गई है और पुलिस ने सोशल मीडिया पर प्रसारित किए गए तेईस सौ वीडियोज़ की पहचान की। पुलिस का मानना है कि इन जो वीडियोज़ में जो कंटेंट था उसी के कारण कहीं ना कहीं हिंसा भी भड़की है। अगर हम एफआईआर की बात करें तो नूह में छियालीस हुई हैं, फरीदाबाद में तीन, गुरुग्राम में तेईस, पलवल में अठारह, रेवड़ी में तीन और गिरफ्तारी की बात करें तो वो हुई एक सौ छिहत्तर। नूह पुलिस ने तनाव फैलाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी एक्शन शुरू कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में सात एफआईआर दर्ज करी है। इनमें से तीन शाहिद, आदिल खान, मनक्का और शायर गुरु घंटाल नाम के यूजर का ही है। एफआईआर के मुताबिक शाहिद नाम के यूजर ने पांच पोस्ट करी थी, जबकि एक आदिल और दो शायर गुरु घंटाल ने करी थी। पुलिस का मानना है कि हिंसा भड़काने में अहम भूमिका इन्होंने निभाई और सोशल मीडिया पर पोस्ट को लेकर पुलिस ने धारा एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन ए, दो सौ पंचानवे, दो सौ अंठानवे, पाँच सौ चार, एक सौ नौ और दो सौ बयानवे के तहत एफआईआर डाली। हालांकि पुलिस ने अभी ये खुलासा नहीं किया है कि शायर गुरु घंटाल नाम का अकाउंट कौन चला रहा है। पुलिस करीब तेईस सौ ऐसे वीडियोस की जांच कर रही है जिन्हें हिंसा फैलाने के लिए जिम्मेवार माना जा रहा है। हरियाणा सरकार के अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह टीवीएसएन प्रसाद ने जनता को आश्वासन दिया है कि प्रभावित क्षेत्रों में स्थिति तेजी से सामान्य हो रही है। उन्होंने कहा है कि इन क्षेत्रों में छिटपुट गतिविधियों से निपटा जा रहा है। सरकार पर्याप्त बलों के साथ पूरी तरह तैयार है। उन्होंने ये भी बताया कि राज्य भर में अर्धसैनिक बलों की जो चौबीस टुकड़ियां तैनात हैं। नूह में कर्फ्यू समय जारी है, इंटरनेट बंद है।
और नूह के अलावा फरीदाबाद, पलवल, गुरुग्राम के सोहना, पटौदी और मानेसर में इंटरनेट पर पाबंदी लगी है। वहीं नूह, सोहना और गुरुग्राम में मुस्लिम समुदाय ने घर पर नमाज अदा करने का फैसला लिया है। हरियाणा के मेवात नूह में इकतीस जुलाई को ब्रजमंडल यात्रा निकाली गई थी और इसी दौरान यात्रा पर पथराव हुआ था। देखते देखते ये दो समुदायों में हिंसा बदल गया और सैकड़ों कारों को आग के हवाले कर दिया गया। साइबर थाने पर भी हमला किया गया और उपद्रवियों ने पुलिसकर्मियों पर भी हमला किया। नूह के बाद सोहना में भी पथराव और फायरिंग हुई और वाहनों को आग के हवाले कर दिया गया और इसके बाद हिंसा की आग नूह से फरीदाबाद होते हुए गुरुग्राम तक फैली। नूह हिंसा में दो होमगार्ड समेत छह लोगों की कुल जमा मृत्यु हुई। अब देखना होगा पुलिस तफ्तीश में और क्या बातें हैं जो कि अहम रूप से निकलकर सामने आती हैं। मेरे सुनी फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।